Yes, we are live now. Hello friends, this is Himanshi and welcome to letslearn. तो आज हम बात करेंगे HTET के बारे में, विस्तार से बात करेंगे। हरियाणा टेट का जो एग्जाम है आपका, हरियाणा टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट। आप दिल्ली या हरियाणा के आसपास के राज्यों से अगर हैं या देश भर में कहीं भी हैं और हरियाणा में जॉब के इच्छुक हैं तो आपको पहले ही टेट क्लियर करना होगा, क्योंकि लास्ट टाइम की जो न्यूज़ है उसके अकॉर्डिंग सी टेट को I think ये लोग मानते नहीं हैं वैलिडेटेड वहाँ पे और वैलिडेट नहीं करते हैं। खैर ये सब चीज़ें हुई बात की, अभी HTET आपके सामने है और HTET को आप सी टेट से थोड़ा सा लेवल अप ही मानिए, थोड़ा नहीं बल्कि आसपास के जितने भी राज्य हैं, अगर हम वो सेवन सिस्टर स्टेट्स को छोड़ दें या साउथ में इंडिया में अगर तमिलनाडु वगैरह को छोड़ दें, वहाँ के टेट एग्जाम्स की क्वालिटी या जो डिफ़िकल्टी लेवल है वो ज़्यादा होता है। आसपास दिल्ली के जितने भी राज्य हैं उनमें अगर हम देखेंगे तो हरियाणा टेट का एग्जाम सबसे मुश्किल पाया जाएगा। तो इसको हल्के में नहीं लेना है। सिलेबस मिलता जुलता है इस बार सिलेबस से, सी टेट से, बट कई सारी चीज़ें जो हमें ध्यान रखनी है, एक एक करके सारी ही बातें करेंगे। आपके जितने भी डाउट्स हैं होपफुली ये क्लियर हो जाएंगे। एक बड़ा सा पीडीएफ है हंड्रेड एंड थ्री और फोर पेजेस का, जिसको समराइज आज के सेशन में मैं करूंगी। फटाफट से स्टार्ट करते हैं और समझते हैं। सभी को गुड इवनिंग, नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, what do you feel connected with. Medium क्या रहने वाला है, ऑनलाइन होगा, ऑफलाइन होगा, वैलिडिटी क्या है, एज, पैटर्न, TGT, PGT, PRT तीनों ही लेवल्स पे आपका एग्जाम जो है वो होगा। बहुत ही आ, सटीक तरीके से कम समय में समझेंगे। मीडियम की अगर हम बात करें, पेपर रहेगा आपको बाइलिंगुअल यानी हिंदी और इंग्लिश दोनों में रहेगा, बशर्ते अगर हिंदी का पेपर, हिंदी लैंग्वेज वाला सेक्शन ऑफकोर्स हिंदी में रहेगा, तो लैंग्वेज सेक्शन को अगर छोड़ दें तो पूरा पेपर आपका दोनों भाषाओं में रहेगा। अगर हम वैलिडिटी की बात करें तो वो अनलाइक सी टेट, सी टेट में लाइफ टाइम वैलिडिटी होती है, पता नहीं हरियाणा में क्यों नहीं हुई है, उत्तर प्रदेश ने भी उस चीज़ को मान लिया था, सभी टेट के लिए हो जानी चाहिए थी कि life time validity, but Haryana TET की अगर हम बात करें तो सात साल की वैलिडिटी है आपके रिजल्ट की डेट से, तो सात साल तक आपका सर्टिफिकेट वैलिड होगा। इससे कोई नौकरी नहीं मिलती है, बट आपको एक टेट का यानी एलिजिबिलिटी टेस्ट का एक सर्टिफिकेट मिल जाएगा। जब वैकेंसी आएंगी हरियाणा में तो आप अप्लाई कर पाएंगे यदि आपकी एज है तो। हालांकि इसमें एज is no बार, यानी कि एज की कोई दिक्कत एज सच है नहीं, आप निन्यानवे साल के भी हैं तो भी आप HTET दे सकते हैं, ये मैं मजाक में कह रही हूँ। बेसिकली कोई भी नंबर एज सच है नहीं एज, क्योंकि प्राइवेट स्कूल्स में भी कई बार टेट का जो सर्टिफिकेट है वो मांग लिया जाता है, तो ज़रूरी नहीं है कि आप गवर्नमेंट जॉब ही करेंगे, मतलब अगर आपकी एज निकल चुकी है तो प्राइवेट के लिए भी कई लोग टेट क्लियर करते हैं। एग्जाम सेंटर की अगर हम बात करें तो ये लोग पूरी कोशिश करेंगे कि ज़्यादातर एग्जाम सेंटर्स आपके हरियाणा में हो और आपके होम डिस्ट्रिक्ट में पड़ जाएं, लेकिन अगर ज़रूरत पड़ी तो हरियाणा के बाहर भी ये जो एग्जामिनेशन सेंटर्स हैं वो डाले जा सकते हैं, ऐसा लिखा हुआ है आपके नोटिफिकेशन में clear cut. Mode of examination की अगर हम बात करें, पेपर ऑनलाइन होगा ऑफलाइन होगा, तो यहाँ पे पेपर ऑनलाइन नहीं होगा, पेपर होगा ओ एम आर शीट पर यानी ऑफलाइन होगा। डेढ़ सौ नंबर का पेपर है, डेढ़ सौ आपको लगभग मिनट मिलते हैं, I think ढाई घंटे का समय है। और आ, समझते हैं कहानी है क्या एक एक करके, ठीक। इसके अलावा अगर हम बात करें प्रेपरेशन कैसे करेंगे आप, उस पर भी आएंगे। समय बहुत कम है, एक महीने का समय है हमारे पास, है ना। अगर हम बात करें आज से भी तो हम ये देख सकते हैं कि जो नोटिफिकेशन है ये वो आया था कल यानी 30 अक्टूबर को, और इसकी एप्लीकेशन भी ऑनलाइन एप्लीकेशन 30 अक्टूबर से ही शुरू हो गई है और 10 नवंबर तक जाएंगी। तो थर्टीएथ अक्टूबर से लेकर के और आप 10 नवंबर तक करेंगे अप्लाई, और उसके बाद आपका 2 और 3 दिसंबर को पेपर ले लिया जाएगा। तो आपके पास समय बहुत लिमिटेड है, पेपर अच्छे खासे लेवल का आता है। हरियाणा की बुक्स स्पेशली आप कोशिश कीजिएगा पढ़ लें, प्रीवियस ईयर पेपर को अच्छे से देख लें, है ना। और ये करेक्शन की डेट है 11 नवंबर से 12 नवंबर तक। अपना इसमें पूरा दिया हुआ है डिटेल, ये नोटिफिकेशन मैं शेयर कर दूंगी आपको Telegram Channel पर कि कैसे फोटो कैसा अपलोड करना है, कितने केबी में होने चाहिए सिग्नेचर और ये सारी चीज़ें, तो वो भी आप देख लीजिएगा। और टाइमली अपना फॉर्म फिल कर लीजिएगा, एंड में दिक्कत आती है जनरली सभी एग्जाम्स में या फॉर्म फिलिंग में। तो अगर हम बात करें शेड्यूल की तो दो बारह और तीन बारह को तीनों ही लेवल यानी लेवल वन, लेवल टू और लेवल थ्री। सीटेट में आपका लेवल वन और टू होता है, यानी एक से पाँच तक, यानी PRT प्राइमरी टीचर जिनको एक से पाँच तक का टीचर बनना है। अगर TGT की बात करें तो यहाँ सिक्स्थ टू एट्थ तक, और अगर हम PGT की बात कर रहे हैं तो बाकी क्लासेस के लिए। तो ये थोड़ा सा हम देखेंगे यहाँ पर। एडमिट कार्ड आपके चौबीस नवंबर को आने की पूरी पूरी संभावना है, है ना। ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर को एडमिट कार्ड आपके सामने होपफुली आ जाएंगे। डेढ़ सौ मिनट का पेपर होगा, डेढ़ सौ ही क्वेश्चन होंगे, यानी वही सीटेट की तरह पैटर्न है लगभग कि ढाई घंटे का पेपर है, डेढ़ सौ क्वेश्चन, डेढ़ सौ minute, no negative marking. Negative marking आपकी नहीं है, बट ये पेपर अपने आप में मुश्किल होता है अगर आप बाकी सीटेट वगैरह का पेपर उठा करके देखेंगे। हालांकि आपको वो सब पढ़ना है जो आप सीटेट में पढ़ते हैं, इसलिए आप मैराथन देख सकते हैं। आपको जो सीटेट में अलग अलग सब्जेक्ट के नोट्स दिए हुए हैं। अगर हम बात करें सब्जेक्ट्स की तो हिंदी इंग्लिश में भी पेडागॉजी इस बार ऐड की है। सीटेट कब होगा उस पर भी आएंगे, डोंट वरी, ठीक। तो चलें आगे। इसके अलावा अगर हम बात करें क्वालिफाइंग मार्क्स की तो ये डेढ़ सौ नंबर में से आपके सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके आने चाहिए। जो आउट ऑफ हरियाणा वाले लोग हैं, अदर स्टेट के लोग भी इसको अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन वो जनरल कैटेगरी में काउंट होंगे, यानी उन सामान्य वर्ग में उनको देखा जाएगा। अगर आप किसी कैटेगरी से भी हैं तब भी आपको जनरल कैटेगरी में पास होना होगा, जिसकी जो परसेंटेज है वो है सिक्सटी परसेंट, यानी नब्बे नंबर डेढ़ सौ में से आप लेकर के आएंगे। अगर आप हरियाणा स्टेट का डोमिसाइल है आपका और आप किसी भी कैटेगरी से हैं तो आपको पचपन परसेंट से भी काम चल जाएगा, जैसा सीटेट में होता है, बयासी नंबर पर भी आप पास हो जाएंगे, ठीक है जी। अगर हम बात कर रहे हैं नेगेटिव मार्किंग की तो वो है नहीं, तो सिंपल सी बात है, अगर आप किसी भी स्टेट के भी एससी हैं या डिफरेंटली एबल्ड व्यक्ति हैं तब भी आपको, अगर आप हरियाणा से नहीं हैं तो आपको कोई रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा, जनरल में पास होना है। ये एक बेसिक बात हो गई। अब आ जाते हैं इसके पैटर्न पे। पैटर्न लगभग तीनों लेवल के लिए सेम है, बस एक परिवर्तन है कि जहां आपका मैथ्स और ईवीएस देखने को मिलता है प्राइमरी लेवल पे, लेवल वन पे, वहां आपको आपका सब्जेक्ट देखने को मिलेगा सिक्सटी मार्क्स का। एक चीज़ का विशेष ध्यान रखना है कि जब आप प्राइमरी का पेपर देखेंगे, TGT का पेपर देखेंगे और PGT का पेपर देखेंगे, आपको डिफरेंस पता लगेगा कि मुश्किल बढ़ती जाती है जैसे जैसे लेवल्स आप देखते हैं। प्रीवियस ईयर एक बार उठा के देखिएगा, इसमें सैंपल पेपर भी दिया हुआ है, ये मैं शेयर कर दूंगी। तो प्रीवियस ईयर आपको मिलेगा अच्छे लेवल का।
तो एक मैंने प्लेलिस्ट भी बनाई हुई है पूरी रीट HTET और इस सब की एक एक क्लास आपको ब्लैक बोर्ड पे कराई हुई है, यहीं यूट्यूब पे भी फ्री। पेडागॉजी स्पेशली किसी बैच में रहे हैं तो, तो आपके पास नोट्स होंगे ही, या वो नोट्स वाली बुक ले सकते हो। अभी मेरे पास यहाँ है नहीं, शायद पता नहीं फ्लिपकार्ट अमेजोन पे भी अभी अवेलेबल होगी या नहीं, एक बार चेक कर लेना, तो वो सारे एक साथ मिल जाएंगे आपको। खैर, तो अगर हम बात करें तो डेढ़ सौ नंबर का आपका पेपर है, समझते हैं। सीडीपी यानी चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी यानी बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र तीस नंबर का है, ठीक। इसमें वही छः से ग्यारह वर्ष का बच्चा अगर प्राइमरी का टीचर आपको बनना है, अगर ग्यारह से सोलह अगर आप TGT के लिए जा रहे हैं और आपका चौदह से सोलह जो है PGT लेवल के लिए, उन बच्चों को विशेष ध्यान में रखना है, सिलेबस पढ़ना सब कुछ है। लैंग्वेज की अगर हम बात करें, अच्छा लैंग्वेज से मुझे याद आया, यहाँ पे हिंदी आपके पास होनी चाहिए टेंथ लेवल पे या उसके बाद भी कहीं ना कहीं अगर पढ़ी हो तो, मतलब कभी ना कभी हिंदी आपकी पढ़ी होनी चाहिए आपको, ठीक है ना। हिंदी या संस्कृत, ये इस तरह की दो लैंग्वेज का ऑप्शन था। हिंदी 15 एमसीक्यूज, इंग्लिश 15 एमसीक्यूज, जिसमें आपका गद्यांश पद्यांश यानी पैसेज और साथ में आपका पेडागॉजी, तो इसके लिए आपको सीटेट के नोट्स काफ़ी हेल्प कर जाएंगे। एक बार यूपी टेट में भी ऐसा हुआ था, जनरली यहाँ ग्रामर वाला या व्याकरण वाला पोर्शन ज़्यादा पूछा जाता है, बट इस बार के सिलेबस में पेडागॉजी हिंदी और इंग्लिश की ऐड की है, जो सिमिलर बना देता है इसको कुछ हद तक सीटेट से, बट डिफिकल्टी लेवल को ध्यान में रखिएगा, प्रीवियस ईयर ज़रूर करके जाइएगा जो आपके HTET के हैं, ठीक। जनरल स्टडी यानी सामान्य अध्ययन इसमें एक पार्ट है जिसमें क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी गणित कह लो आप दस नंबर का, रीजनिंग कह लो आप इसमें दस नंबर की आती है, और Haryana GK and awareness ten marks की। आप इंटरनेट पर कोई पीडीएफ वगैरह भी सर्च करेंगे या अपने किसी दोस्त से मांगे, मिल जाएगा आपको, इतनी बड़ी बात नहीं है। तो ये तीस नंबर हुए आपके। अब यहाँ तक का नब्बे नंबर का पेपर सबके लिए सेम है, चाहे आप किसी भी लेवल पे जा रहे हो, मतलब सब्जेक्ट सेम है, थोड़ा बहुत डिफिकल्टी लेवल में चेंज आएगा। अब जो बाकी बचे हुए साठ नंबर हैं, अगर आप यहाँ प्राइमरी में जा रहे हैं तो मैथ्स आएगा आपका तीस नंबर का अलग से, एनवायरमेंटल स्टडीज तीस नंबर की, और अगर आप TGT और PGT लेवल पे हैं तो ये साठ नंबर आपका सब्जेक्ट आएगा। मान लीजिए आप TGT हिंदी के लिए जा रहे हैं तो वो हिंदी, अगर आप TGT के लिए जा रहे हैं यानी लेवल टू के लिए जा रहे हैं तो लेवल टू में आपको नाइन टेंथ की जो किताबें हैं वो अच्छे से पढ़ लेनी है। अगर आप लेवल थ्री के लिए जा रहे हैं तो इलेवन ट्वेल्थ की किताबें आपको अच्छे से पढ़ लेनी है। अगर आप पेपर वन के लिए जा रहे हैं यानी लेवल वन के लिए जा रहे हैं जिसमें कक्षा एक से लेकर पाँच तक की किताबें, कोशिश तो करनी है आपको एट तक पढ़ के जाएं, उसका आइडिया आपको होना चाहिए जो स्टेट की बोर्ड की किताबें यानी हरियाणा बोर्ड में जो चलती हैं। अगर आपके पास समय है तो इतना कोशिश कीजिए कि उसको पढ़ के जाएं, या इंटरनेट से इधर उधर से कहीं समरी मिल जाए तो वो देख लीजिएगा, ठीक। तो ये बेसिक सी बात हुई, मीडियम वगैरह मैं आपको सब आपके सामने रख ही चुकी हूँ। इसके अलावा आपका कोई सवाल हो तो बता दीजिएगा। प्रेपरेशन मैं एक बार समराइज कर देती हूँ, एक महीना है, कोई बैच वगैरह में पढ़ने की ज़रूरत है नहीं है, HTET का बैच हम कभी लाते भी नहीं है, और इस टाइम पे समय है भी नहीं, एक महीने में आप कितना ही पढ़ लेंगे, है ना। तो मतलब बैच से कि आप सेल्फ स्टडी भी करें और बैच से भी पढ़ें वो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, पढ़ना आपको है।
हरियाणा स्टेट की जो भी बुक्स हैं जो वहाँ चलती हैं सिलेबस में, कोशिश कीजिए उन पर एक नज़र मारें, है ना। और ये इंटरनेट से भी मिल जाएंगी आपको। नोट्स जो आपको पीडीएफ नोट्स दिए हुए हैं, Telegram Channel पे भी आप जाएंगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, फ्री नोट्स हैं वो पांचों सब्जेक्ट के, तो आप उसमें से अपने, क्योंकि मैथ्स की पेडागॉजी नहीं आएगी इसमें, तो आप हिंदी इंग्लिश की पेडागॉजी और सीडीपी वहां से ज़रूर पढ़ लेंगे और एक मैराथन सेशन देख लेंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मस्ट हैं, किसी भी एग्जाम के लिए होते हैं, बट HTET के लिए स्पेशली, क्योंकि HTET में सिलेबस अगर आप देखेंगे सीडीपी का या बाकी सब्जेक्ट्स में भी, तो बिल्कुल आपको सिमिलर मिलेगा जहां भी पेडागॉजी का सिलेबस है, लेकिन उनका डिफिकल्टी लेवल, उनका नेचर ऑफ क्वेश्चंस जो है वो डिफरेंट हो जाते हैं। यहाँ पे कई बार सेम टॉपिक से मुश्किल क्वेश्चन बना दिया जाता है क्योंकि वो स्ट्रेट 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 फॉरवर्ड हो जाता है कई बार, या बिल्कुल टू द पॉइंट पूछ लेते हैं, मतलब कंपैरेटिवली कॉन्सेप्चुअल ज़्यादा होते हैं सीटेट के क्वेश्चंस, यहाँ पे कई बार स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हुए मुश्किल बन जाता है। ठीक, ये शब्द मैं इसलिए यूज़ कर रही हूँ ताकि आप प्रीवियस ईयर देख के जाएं, ऐसा नहीं है कि दुनिया से अलग कोई पेपर आ जाएगा या सबसे मुश्किल और वो सब मैं परेशान करने वाला पॉइंट ऑफ व्यू कभी भी नहीं होता या इंटेंशन नहीं होता, बट इसको आप थोड़ा सा ध्यान से देंगे पेपर। इस पेपर में बहुत लोग फेल होते हैं क्योंकि ये पेपर कंपैरेटिवली बाकी टेट के मुकाबले, आसपास के जो दिल्ली के आसपास के टेट होते हैं उनके मुकाबले थोड़ा मुश्किल माना जाता है, ठीक है ना। देखिएगा मैराथन्स की अगर हम बात करें तो चैनल पे मैराथन है, पेडागॉजी की पूरी एक प्लेलिस्ट है रीट HTET करके, उसमें कुछ सेशंस हैं जो ब्लैक बोर्ड पे मैंने आपको पढ़ाया है यहीं फ्री यूट्यूब पे। बैचेस में अगर आप हैं करियर वेल पे तो बात अलग है, आ, मतलब पहले से अगर आपने पढ़ लिया एक महीने में तो आप वैसे भी क्या कर लेंगे। मैराथन एक बार देख के जाइए, चाहे वो हिंदी के हों, इंग्लिश के हों, पेडागॉजी के और सीडीपी के जो मैराथन है, दस दस मिलियन लोगों ने देखा हुआ है, तो एक बार वो ज़रूर। और नोट्स भी, नोट्स बहुत स्पेसिफिक हैं, मतलब बहुत ही आ, क्या कहूँ कि कम शब्दों में कहे गए, संक्षिप्त हैं अगर मैं कहूँ तो, ठीक है ना। तो प्लेलिस्ट भी आप चैनल पे आप कुछ भी सर्च करेंगे Hindi marathon by Himanshi Singh या सीडीपी मैराथन, तो वो आपके सामने आ जाएगा, चैनल पे जाके भी आप देख सकते हैं। तो ये एक बेसिक सी बात हुई। अब इसके अलावा कोई भी आपका सवाल बचता है तो आप पूछ सकते हैं। अच्छा, कोई कह रहा है कि सीटेट क्वालिफाइड हूँ तो HTET भर, बिल्कुल भरना चाहिए क्योंकि रूल्स कभी भी चेंज होते रहते हैं। अभी एग्जैक्ट क्या चल रहा है मैं अवेयर नहीं हूँ उसको लेके, बट लास्ट ईयर कोई तो रूल आया था, तो आप अगर आपको हरियाणा में आप सीरियस हैं कि जब भी भर्ती निकलेगी तो आप अप्लाई करेंगे तो कर लो क्लियर। और बात रही कि आप दोबारा दे सकते हैं, नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स पे कोई रोक नहीं है, आप कितनी भी बार पेपर दे सकते हैं। स्कोर इंप्रूव करने के लिए देना चाह रहे हैं तब भी दे सकते हैं। फीस जो है आपकी, अगर आप हरियाणा में किसी कैटेगरी से हैं तो 500 से लेकर के और तीनों लेवल तक भी आप अप्लाई कर सकते हैं, बट लेवल वन, टू और थ्री के लिए अगर आपको अप्लाई करना है सेपरेटली करना पड़ेगा, वन में भी, टू में भी, थ्री में भी, है ना, मतलब आपको भरना पड़ेगा फॉर्म प्रॉपर। तीनों लेवल पे आप कर सकते हैं, एक पे भी आप कर सकते हैं, पहले पेपर दिया हुआ है, पास हैं, दोबारा भरना चाह रहे हैं ज़्यादा स्कोर के लिए, वो भी आप कर सकते हैं, उसमें भी कोई दिक्कत है सच है नहीं, जो आप सर्टिफिकेट लगाना चाहेंगे वो लग जाएगा। तो ये एक बेसिक सी बात हुई। इसके अलावा कोई भी आपका सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं। बाकी मुझे लगता है ज़्यादातर जो आपके डाउट्स हैं वो रिजॉल्व हो गए होंगे अब तक। और एग्ज़ाम सेंटर मैंने आपको बता ही दिया है, एज बता दिया, वैलिडिटी, सब कुछ आपके सामने हो ही गया है। 2023 ये सब गिफ्टेड रहता है, मेरे को इतना अच्छा लगता है, मतलब आप लोग ही मीटअप्स में और जब जब मौका मिलता है हम लोग के मिलने का। और खैर देखिएगा एक बार, अब 2023 जाने वाला है, 2024।
की डायरीज का इंतजार है। क्वालिफिकेशन, राइट, तो क्वालिफिकेशन पे बात करेंगे। क्वालिफिकेशन की अगर मैं बात करूं कि तीनों लेवल का मैं आपको मोटा मोटा बता देती हूँ और दिखा भी दूंगी। अगर हम क्वालिफिकेशन की बात कर रहे हैं यहाँ पे कि भाई क्या पात्रता चाहिए, तो इन्होंने सिंपली, मैं दिखा भी दूंगी अभी आपको नोटिफिकेशन में। तो क्वालिफिकेशन में अगर आप लेवल वन के लिए जा रहे हैं, मान लीजिए सपोज करते हैं लेवल वन, लेवल टू और लेवल थ्री, ठीक है। लेवल वन पे सिंपली आपने दो साल का डिप्लोमा किया होना चाहिए या फिर चार साल का जो बी एल एड होता है वो चल जाएगा। पैंतालीस परसेंट या पचास परसेंट मार्क्स, मतलब पैंतालीस भी हैं तो चलेगा। तो आपने D L Ed, J B T, जो भी डिप्लोमा दो और स्पेशल एजुकेशन का भी डिप्लोमा, इवन डी एल एड, ये सब आपका यहाँ बढ़िया से वर्क करेगा, कोई दिक्कत है नहीं, ठीक। इसके अलावा डी एड जो स्पेशल एजुकेशन की होती है, बी एड की बात नहीं कर रही हूँ मैं, डी एड की बात कर रही हूँ। अभी बी एड को लेवल वन से निकाल ही दिया गया, अगर जैसा हम देख रहे हैं वो जिक्र यहाँ पे कहीं हुआ नहीं है, ठीक है ना। और ये सारी चीज़ें आपकी मतलब सेकेंडरी जो ट्वेल्थ प्लस डिप्लोमा आपका या ग्रेजुएशन प्लस डिप्लोमा, मतलब डिप्लोमा होना चाहिए कुल मिलाकर के। लेवल टू की अगर हम बात कर रहे हैं, यहाँ ग्रेजुएशन इंपॉर्टेंट है, प्लस आपका डिप्लोमा चल जाएगा या बी एड भी चल जाएगी, यहाँ कोई ऐसा दिक्कत नहीं है, ठीक। अगर हम लेवल थ्री की बात कर रहे हैं तो लेवल थ्री पे आपका post graduation PG plus BEd कहीं कहीं मांगा हुआ है किसी किसी सब्जेक्ट में, अदरवाइज आपका अगर एकेडमिक रिकॉर्ड अच्छा है तो वो आप एक बार सब्जेक्ट वाइज उसको जरूर, जरूर चेक कर लीजिएगा, मैं आपको शेयर कर दूंगी, ठीक। जो आपका नोटिफिकेशन है डिटेल्ड। तो ये रही कहानी किसकी, आपकी क्वालिफिकेशन की। फिर भी मैं आपको दिखा देती हूँ, ये मैंने हाईलाइट भी कर दिया है, ये पीडीएफ आपको Telegram Channel पर मिल जाएगा, जो भी ज़रूरी चीज़ें हैं वो सब इसमें हाईलाइटेड हैं। एक सौ दो पेज की आपकी ये पीडीएफ है, ठीक है जी। एनीवेज, और सीटेट की बात रही तो सीटेट का नोटिफिकेशन जैसे ही आएगा उस पर काम करेंगे और आपकी क्लासेस कंटिन्यू करेंगे, डोंट वरी। इतने आप प्रीवियस सेशंस देख सकते हैं और ये सारी बातें इसमें लिखी हुई हैं। भाई कौन PGT बनेगा, ऑनलाइन फॉर बोथ सेपरेटली, अलग अलग पेपर के लिए आपको सेपरेटली अप्लाई करना पड़ेगा। देखिए ये है आपका प्राइमरी टीचर का क्वालिफिकेशन कि आपने, हाँ एक और चीज़ ध्यान रखिएगा, अपीयरिंग की बात कर लेते हैं तो इन्होंने साफ साफ लिखा हुआ है, वो सीटेट वाला हाल नहीं है कि आप पहले दिन में भी अगर आपने टीटीसी यानी टीचर ट्रेनिंग कोर्स के हैं तो आप अप्लाई कर पाएंगे, ऐसा यहाँ नहीं है। इन्होंने साफ लिखा हुआ है कि आप final year of two year diploma में हैं तब आप अप्लाई कर पाएंगे, या आप क्लियर कर चुके हैं उस डिप्लोमा को, पास कर चुके हैं, या फिर सेकेंड ईयर में हैं यानी फाइनल ईयर में हैं। ऐसा नहीं होगा कि आप फर्स्ट ईयर में हैं और आप पेपर दे रहे होंगे, ऐसा इन्होंने नहीं लिखा हुआ। तो ये बात हमें थोड़ी सी ध्यान रखनी है कि आप फाइनल ईयर में होने चाहिए अपने डिप्लोमा के, या फिर पास कर चुके हो, ठीक। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। अपीयरिंग में आप कर सकते हैं अप्लाई, यदि आप D L Ed, B T C, J B T जो भी आप कर रहे हैं, B L Ed, special education की डी एड, वो सब आप कर रहे हैं तो उसके फाइनल ईयर में हो या फिर पास कर चुके हो। फर्स्ट ईयर वालों को यहाँ पे कहीं भी मेंशन्ड नहीं है, ठीक। तो वो आपका क्लियर है बात, पैंतालीस परसेंट नंबर या फिर पचास परसेंट, मतलब पैंतालीस परसेंट पे भी काम बनेगा, कोई दिक्कत वाली बात ऐसा सच नहीं है। B L Ed, special education का डिप्लोमा, मैट्रिक में आपने यानी दसवीं क्लास में हिंदी या संस्कृत में से कुछ पढ़ा हो या उसके बाद कभी पढ़ा हो, हिंदी या संस्कृत में से कुछ ना कुछ कभी ना कभी पढ़ा होना चाहिए। कुल मिला के बात ये है, जो आपका डी एड का डिप्लोमा है वो आरसीआई लाइसेंस्ड होना चाहिए, यानी रिहेबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया जो है उससे एफिलिएटेड हो, जो भी आप डिप्लोमा कर रहे हैं स्पेशल एजुकेशन में, अगर वो आप कर रहे हैं। तो TGT की जब हम बात कर रहे हैं सिक्स्थ टू एट्थ की, तो यहाँ पे जैसे सोशल स्टडीज़ का हम एग्जांपल ले लेते हैं, ये आप अपने सब्जेक्ट के लिए अलग से पढ़ लीजिएगा, प्राइमरी में तो सभी के लिए कॉमन रहता है, सारे सब्जेक्ट्स की पढ़ाने होते हैं आपको। तो यहाँ पे आपके पास एक बैचलर्स डिग्री यानी कि आपकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए पचास परसेंट नंबर, और साथ में आपका B T C, J B T, D Ed जो भी आपने किया हुआ हो, बी एड का भी जिक्र है, इस पर हमने बात की थी, चाहे स्पेशल बी एड है, चाहे नॉर्मल बी एड है, जे बी, जे बी टी है, डी एल एड है, ग्रेजुएशन के साथ इनमें से कुछ भी है अगर टीचिंग ट्रेनिंग, तो काम आपका बन जाएगा, बी एल एड। तो ये एक बेसिक सी बात हुई, ये रही बात क्वालिफिकेशंस की। अब और कुछ पूछना है तो बताइए। यार बीटेक वालों का एज सच कॉम्बिनेशन बनता नहीं है, और बीटेक वालों का जहाँ बनता है कंप्यूटर साइंस के टीचर के लिए, TGT के लिए, वहाँ उनको ये देना नहीं पड़ता। तो अभी वो थोड़ी सी दिक्कत है कुछ लोगों के साथ ना, कॉम्बिनेशन बनता ही नहीं है। तो ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर दीजिएगा। कोई और बात हो तो विचार कमेंट्स में बता दीजिएगा, ठीक है ना। आ, कोई कह रहा है मैम सीटेट हरियाणा में वैलिड है। आ, एकांश ये आप पूछ रहे हो कि बता रहे हो, मेरे को लास्ट टाइम का जैसा याद है तो कोई न्यूज़ ऐसी आई थी कि वैलिड नहीं होगा, और अभी करंट में क्या चल रहा है उस पर मैं अवेयर नहीं हूँ, लेकिन आप वहाँ का पेपर दे के रखिए, कब कौन सा नॉर्म चेंज हो जाए कुछ पता नहीं है आजकल। अब जैसे बिहार में जिन्होंने पहले से वो बीटेट किया हुआ होगा, अगर हम बात कर रहे हैं नाइन टेंथ वगैरह की, तो उनके लिए हेल्प हो जाएगी उस चीज़ में। तो अगर मौका है और इंटरेस्टेड हो कि हाँ वैकेंसी आएगी तो ज़रूर भरेंगे, तो उस केस में कर लो क्लियर। अदर स्टेट वाले एलिजिबल हैं, बिल्कुल भर सकते हैं, बस जनरल में काउंट होंगे, ठीक है जी। और बताइए। हाँ ठीक है, बुक्स का वही है, बुक्स अलग से नहीं लेनी, जो स्टेट की बोर्ड की बुक्स हैं जो आपको नोट्स दिए हुए हैं फ्री, Telegram Channel से डाउनलोड कर लो, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक होगा, वहां से डाउनलोड कर लो। इसके अलावा अगर हम बात करें फ्री नोट्स है, किसी को दो रुपये मत दे देना उसके लिए, बहुत सारे फेक चैनल्स बने हुए हैं, बहुत सारे चीज़ें बनी हुई हैं, वेबसाइट्स भी हैं, इवन टीम लगी रहती है, बट ये लोग घपलेबाजी करके कुछ ना कुछ बेचते रहते हैं जो फ्री में दे रही होती हूँ कई बार यूट्यूब पे। करियर विल पे मिलते हैं सिर्फ कोर्सेज, उसके अलावा नोट्स किसी को नहीं बेचे आज तक, ना ऐसा कोई इंटेंशन अभी तक है। चलिए खैर, बुक्स आती हैं वो आप देख सकते हो। और बीपीएससी वाली कहानी अभी उनके उनका आने दो, एक बार फाइनल तीन तक आ जाएगा तब पता लगेगा। सीटेट के नोटिफिकेशन का भी इंतजार ही कर रहे हैं, कभी आपको देखने को मिल जाएगा। और ठीक है ना, चलिए फिर टेक केयर। कोई और बात हो तो आप बता दीजिएगा कमेंट्स में।